ओम शंति आज आपका 113 दिन का वर्दान और आज के इश्वरिय वर्दान में परम्पिता परमात्मा हमें सची सेवा कैसे करनी है उसके बारे में याद दिलाते हैं तो देखें आज बाबा कहते क्या हैं सची सेवा के बारे में करना और कहना करना और कहना इन दो को समान बनाकर क्वालिटी की सेवा करने वाले सचे सेवाधारी भवा क्वालिटी की सेवा में करना और कहना एक समान होता है तो परमात्मा विस्तार में कहते हैं सदा एटेंशन रहे कि पहले करना है फिर कहना है और आज की दुनिया में होता क्या है मैं यह करके दिखाऊंगा यह करो ऐसे करना चाहिए ऐसे नहीं करो तो परमात्मा कहते हैं पहले खुद करके दिखाओ उसके बाद में कहना कि करते कैसे हैं तो यह सची सेवय हो जाती है औ किसे कर लेते हैं, ऐसे क्यों नहीं करते हो, और को भी हम कहते हैं, करने में महनत है, कहना सहज होता है, करने में महनत है, महनत का फल अच्छा होता है, लेकिन यदि दूसरों को कहते हो, स्वेम करते नहीं, घर बार में देखें, माता पिता अगर बच्चों को कुछ कहते हैं, कि कि ऐसे करो लेकिं खुद करते नहीं, तो बिच्चे कभी भी उस चीज को मानेंगे नहीं और अगर आप अगर आफिस में हैं, आफिस में बॉस है अगर आपने कarnya को क्या अपने subordinate को कि आप ऐसे करो ऐसे करो लेकि खुद नहीं करते हैं तो आपकी कि दूसरों को कहते हो, स्वेम करते नहीं, तो सर्विस के साथ साथ डेस्ट सर्विस भी प्रतिक्ष होती है. क्या डेस्ट सर्विस होती है? कि आपस में एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं दिखती है, मजाक उडाना, खिलियां उड़ाना ये अगर किसी ग्रुप में गर देखा जाए अगर उसका लीडर ही कहता कुछ करता कुछ है तो फिर उसके अंदर शक्ती नहीं होती वो आप जो कहना चाहते हो चाहे जितना भी अच्छा हो जितनी भी अच्छी बात का हो लेकिंग अगर खुद नहीं करते तो दूसरे उसको खुद अपने आप से करते नहीं है या उसको फॉल्लो नहीं करते है तो बाबा कहते है जैसे अमरत के बीच विश की एक बूंद भी पढ़ने से सारा अमरत विश बन जाता है परमात्मान जो ग्यान दिया है वो तो अम्रित है और जो रहने, सेहने का खान, पान, हर चीज़ का बताया है वो भी अम्रित है लेकिन उसमें अगर हम खुद ना करें लेकिन औरों को कहें करने के लिए तो वो क्या हो गया, ग्यान तो अम्रित है, लेकिन औरों को बोला और खुद ना करा तो वो एक विश्क की बूंद के जैसे बन जाता है इंसान फिर उस चीज़ को मानता नहीं है, इंसान फिर रिबल करता है, है ना? और कहता है कि आप खुद नहीं करते हैं, तो हमें कौन होते हो कहने वाले? तो परमात्पर कहते हैं, वो डिस्स सर्विस हो जाती है इसे करने से तो ऐसे कितनी भी सर्विस करो, लेकिन एक छोटी सी गलती सर्विस को समाप्त कर देती है ये एक छोटी सी गलती है आप, घरबार में करो, ऑफिस में करो, बिजनस में करो, है ना? खुद ना करो लेकर न वरों को बोलो तो वो कह करती है, अब इमान दिखाती है आंकार दिखाती है और टेस्ट सर्विस कर देती है इसलिए पहले पहले अपने उपर अटेंशन दो तब कहेंगे सच्चे सेवाधारी पहले सवयम के उपर अटेंशन तब ही जा करके कोई आपकी बात मानेगा और आपको सच्चा सेवाधारी मानेगा तो आज का ये वर्दान आपका दिन शुब हो इसके उपर सोचे और स्वस्तर हैं, घर में रहें उम्शंति